और ऐसे खोद रहें ऐसा साइज साइज से पूरा तो कहा पर लख लो बिल्कुल टमाटर के जैसे लगने हैं जैसे हरे टमाटर होंगे हैं यह आलू ही एक हिसाब से जानो पानी पी लिवा हेलो एब्रिवन वेल्कम मैं न्यू व्लॉग तो भी सुभे के साथ बज़ रहे हैं और सुभे सुभे मैंने सौप ओपन कर लिया है लग वह इसी ताइम पर आता हूं और आज कल बहुत जली दूप लग जाती है लगबक सारी 6 वजे निकल जाती है दूप पर मेरी नीन खुल आज तो सुभे अभी एक दो घंटा रहते हैं उसके बाद पाप जब निचाएंगे तब जाएंगे मुप परक के बाद मुहाद के फिट जाएंगे खेत में तो दिखाते हैं आपको आज का पूरा तो मैं आप लोगों को बताने के लिए यहां आ गया हूं भाई यहां पे यहां पर है यहां तो इतने में बो रखेते और इतने में पूर कैते बिल्कुल ही नीला बिल्कुल ही नीला ऐसा मौसम बहुत दिखाए और धूप इत्र को आगी है बाई जाद ही स crucfie लगी डिखह रहा है दीखिनी रही धूप सामकों भारOOOO और यह दिन में साफ रोता है और साम को फिर॥ बारिस हो जाती है अब रहा है आप चलता हमगी तो इसले वाले ब्लॉग में बताया था मैंने कि यहां पुरान की थी तो कल साम को यहां जाड़िया लगाई तो दिखाया नहीं मैंने तो दिखा दिया अभी कल साम को क्या दिखाना था चलते हैं तो भी चल दिया है हम रास्ते में जो यहां के से यही पर खेत नीचे थोड़ा ही नीचे तो यहां पर थोड़ा यह इसकी चाओ है तो अच्छा फील हुआ और यह दो भी आ रहे हैं हमारे साथ तो इन दो को ममीन जी ने बुलाया था तो आओ भई गिल्टा लेके वाओ क्या म मास्ते इस रास्ते में भी हम इने किया था काम जब यह पर का रास्ता बनाता अब तो खरी में टीमिटी दिख भी नीचा कि सिमेंटर रास्ता होगा तो हमने कि थी यहां अपने नान नावरों के साथ काम तो फाइनल भी खेत में पहुंच चुके हैं और मामी जी थोड़ा देर पहले पहुंच गई थी और यह दो भी जोड़ पतलब यह बीज हैं तो धान इन्हें से होते हैं क्योंकि रूपाई भी नजदी की है रूपाई भी एक दू मैने में लगना शूरू हो जाएगी बस हल लगाने तो यहां भी कल यह परसों जब भी टाइम लेगा मेरेको हल लगा दूगा इधर साइड तो यहां गेहूं लगा रहेके थे तो गेहूं काटे तो उसकी नल यहां बची है तो इन्हें भी चुनना पड़ता है हल लगाते टाइम और अभी खोदना है इसको पूरा इतना बड़ा और यह दो भी चलो मदब तो मिल दी है तो यह अपने इस रासिद्धे तो बचा बचा के करना पड़ीगा और मैंने भी हाप टीसट पहने रखिए जिसकारण की मेरे फटे काले होने वाले हाथ तो इसे गड़ वाली में फटे बोलते हैं फटे बोलना है पहले बोल देते तुम्हारा फट्टा काला वेगी बें गाम मागुमी ग तो देखो बाई कभी-कभी ऐसा भी देखने को मिल जाता है यह आलू का पौदाय मतलब उपर यह है और निचे आलू रहते हैं तो इसमें उपर लगे हैं बिल्कुल टमाटर की जैसे लगने हैं जैसे हरे टमाटर होंगे हैं यह आलू ही एक हिसाब से देखा जाए जो जो काबिल अलू मिला है जो मेरे हाथ के बराबर है लगबग तो इना बड़ा अलू अब ही निकला है बस अभी और भी नेकलेंगे पर पता निए तो यह मैनट यह मैंदेश है और इतने से च्रिफ आदा कट्टा हुआ यह वाला आदा कट्टा जो सिमेरे का रहता है उसमें से सिद्धे आलु उठाते रहने हें व degree अइसलु आधे ना रिको मिगूल ते जैल तो अब पहला चकर ला रहा हैं तो यहां पर यह कट्टा इसनों उन्ने इस्तरीद अ यहां पर अनील अपने बेलो को चरा रहा है तो दे जाते हैं और मौस्ट यह भी हुआ है 30-40 किलो अभी लगबग जितना मेर को आइडिया लग रहा है क्योंकि 20-25 किलो यह 25-30 किलो और उनमें भी होगा तो 30-40 किलो अभी पहले चकर में वा यह तो 2-3 चकर होंगे ज्यादा न देखते हैं नियुक्त देख और तो अव के सब्सक्राइब ढूंनिधर को थोड़ा नीचे को बचा है और यहां और व होगया है ँसना किलो देख सच बारियका ऑनचेू आप लिगा दिख भार अन्येनग नियुक्त ट्रक्तरस बहुत बढ़फ यह दिुड फम खोज ortsa बर्रे मैं तब तक आराम कर रहा हूं और कटटा ले जाके आ रहा हूं दूबारा डु समय में होने वाला है थोड़ा लैसा ज्यादार ऍवस्सक्याज़ लेसे में नियगे तो इस से लिताएं लार कर smarter तो बना के और पापा जी के लिए लाग के दुकान पे और तब तक ये करते हैंगे अपना और निपटाई देंगे मैं खाना बनाने चलता हूँ इसे लिए चाता हूँ और इसके बाद आऊँगा लास्ट चकर के लिए इसके बाद अलमोस्ट लास्टी चकर होगा यह थोड़ा सा बचाहे निचे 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 लाइन में और यह करो हैं आराम से मैं आरा खाना बना के तो अभी मैं फाइनली घर पहुंच चुका हूँ और जो मैं आलू ला रहा हूँ वो मैं वहीं बिचा दे रहा हूँ फर्स के उपर तो अभी मैं तोल तोल के ला रहा हू लगी ही रहते हैं तो को बनाते हैं कंदा बॉरा तो कोई नहीं नियाख नहीं नहीं गोंगा से लाने के पापा जी के लिए ले जाते हैं उसके बात मैं खुद खा लूँगा खाना ममी जी भी खाएंगी तो अभी मैं खाना बना के निच्या चुका हूँ और बस अपने खेत में भी पहुंचने वाला हूँ तो मेरी वीडियो में आपको हलका फुल्का bubble effect ताइप का दिख रहा होगा क्योंकि मैं मैंने पहले वताया है कि मैरी ultra white camera के स्टेबल होके rehell तो मैं एडिटिंग के माधियम से उस्से शेबल कर रहा हूँ तो हलका फुल आपको bubble effect दिख रहा होगा कहीं तो अल्टावाईट स्टेबल नहीं होब आप सिम्पल कैमेरे में वीडियो नहीं लगती है ठीक क्योंकि उस पर चेरे चेरे दिखता है इतना तो वह नहीं लगता है ठीक इसमें पूरा कवर होता है एक रफाइट कैमेरा में तो इसलिए मैं अल्टावाईट केमरे से यही ज़्यादा प्रिफार करता है वीडियो बनाना बट इस्टेबल नहीं है इस फॉन का ल्ट्रवाइट तो फरकी दिक्कत है तो भी पहुंचो कहां दुबारे यहां खेत में और वो भी दो भी चले गए हैं जो बच्चे थे वो भी चले गए बैचार ठगे होंगे क्योंक जाना है और जो इधर कोंगे उन्हें ले जाना है तो अभी फाइनली पूरा निपर चुका है और एक कटा ये दो छोड़ जो ट्रिकटे और हो गए थे जिनने मैं एक बाट्यान डाली थी तो वह दो बच्चे और आ गए थे बच्चे बोलों जो छोड़ जोड़ आ रहे है तो उन्होंने ले लिया ले गया तो आफत कम होगे थोड़ा वरना दो चक्र आने परते मिरको अभी भी तो ममी जी अभी गास कटा कर रहे है जो यह है ममी जी घास ले जाएगी मैं यह कटा ले जाँगा यह अभी बहु जादा भारी हो गया है थोड़ दे पहले 25-26 किलो त यह वाला तो अभी यह होगा लगवक 30-32 किलो होगा तो अभी मैंने यह पीठी में टांग दिया क्यूंकि गर्दन में ले जाता तब खीक नहीं था कंदे में ठीक नहीं है इतना भारी बजन यह ममी जी घास ले जाएगी उनके लिए और इस बार्टी पर भी आलू है क्यू मैं आज में तो झादे पशेंडों हो गिया आलत खराब होगी तो घर करते हैं तो अग्लम करते हैं कि यह जाते हैं मिलते हैं देख न whit तो बादलद असमान की यह का होते हैं ऑफ नीदार किती बेंग कर वाली नाने के बाद में पढ़ गया अराम कर रहा था और भी मस्त हवा चल रही है और आस्मान भी मस्त बादल चारकें पर बारिस नियुगी ना ही होगी साइब मेरे साब से तो आज के लिए फिलाइक तहीं पसंद आए वह तो लाइक करना शेयर करना रांए मिलतेंजल दी ने फिलाग में तन्क यू सो बच्छ वाचीं भाज़ आई